आज तक रेडियो सुनता है सारा जहां क्या बातचीत हुई और कॉंग्रिस में कलहय का कोई अंत अब दिख भी रहा है या नहीं गोरखपुर में हुई कानपूर के कारोबारी मनीश कुटता की संदिग्द मौत के बाद एक वीडियो तेजी से वाइरल है इसमें पुलिस की बरबरता साफ दिखाई पड़ती है इसी बाहने एक एनलिसिस करेंगे कि क्या पुलिस जबरन होटल में घुसने का अधिकार रखती है और क्या लॉइंड ओर्डर मजबूत करने के चक्कर में यूपी पुलिसिया स्टेट तो नहीं बनता जा रहा फिर बात अमरीका के जहां एक बार फिर से गवर्मेंट शटडाउन के आसार नजर आ रहे है समझेंगे पूरा मामला क्या है लेकिन शटडाउन के इतने करीब क्यों आ गया है अमरीका और आखिर में बात शराब गी है वो इसलिए क्योंकि नई आबकारी नीती के वज़ह से अक्टूबर में 46 दिन तक दिल्ली में दुकाने बंद रहने वाली है 40 प्रतिशत दुकाने क्यों हो रहा है ऐसा ये बताएंगे आपको लेकिन सबसे पहले खोश्बू से हेडलाइन सुनते है पूर्व विदेश मंतरी नटवर्सिंग ने आज कांग्रिस की मौझूदा हालात को लेकर पार्टी आला कमान पर सवाल उठाया उन्होंने कहा कि ये हालात बिलकुल भी ठीक नहीं है इसके लिए तीन लोग जिम्मेदार है उनमें से एक रहुल कांदी है रहुल के पास कोई भी पद नहीं है लेकिन इस सभी मामलों में फैसले लेते हैं पश्रिम बंगाल की सियासत में महत्वपूर्ण भवानेपूर विधान सभा सीट पर उपचनाव के लिए आज 30 सितंबर को सुभह 7 बजे मद्दान शुरू हुआ सीट पर शाम 5 बजे तक 53.32 फीसी मद्दान हुआ इस बीच बीजेपी उमीदवार प्रियंका टिब्रिवाल ने CMC पर वोट खरीदने और बूत क्याप्चिरिंग का आरोप लगाया CM योगी ने कानपूर के प्रापर्टी डीलर मनीश गुपता के परिवार से आज मलाकात की इस दौरान उन्होंने केस को गोरखपूर से कानपूर ट्रांसफर करने की आदेश भी दिये हैं आरोप है कि पुलिस की पिटाई से मनीश की मौत हो गई थी राजस्थान में ग्रामीन खेलों को बढ़ावा देने के लिए सरकार के ग्रामीन ओलंपिक खेलों के पंजियन फर्म पर खिलाडियों से उनकी जाती पूछी गई अब इस मामले के बाद खिलाडी भड़क उठे हैं साथी सवाल पूछा जा रहा है कि आखिर जाती संबंधी कॉलम को फॉर्म में क्यूं जोडा गया मध्य प्रदेश के मुखे मंत्री शिवराज सिंग चोहान ने आज दिल्ली में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की शिवराज ने बताया कि उन्होंने मध्य प्रदेश में कोरोना की स्थिती की जानकारी दी बारिश किस्तिती और इथनौल पॉलिसी पर भी प्रधानमंत्री से बात हुई राश्ट्रे महिला आयोग ने उन मीडिया रिपोर्ट्स का स्वतह संग्यान लिया है जिनमें एक महिला वायूसेना अधिकारी ने अपने एक साथी पर यौन उत्पीरन का आरोप लगाया था साथी वायूसेना के डॉक्टर्स ने पिड़िता को टू फिंगर टेस्ट के लिए कहा था बता दें कि सुप्रीम कोट ने आठ साल पहले टू फिंगर टेस्ट पर रोक लगा दी थी कनर टेलिविजन एक्टर्स सौजन्या ने फासी लगा कर आत्महत्या कर ली है आज सुभे बेंगलरू के अपार्टमेंट में मिर्थ पाई गई पुलिस ने उनकी लाश के साथ सुसाइड नोट भी बरामत किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि उनकी मौत के लिए किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया जाए एयर चीफ मार्शल वियार चौधरी ने आज भारतिय वायुसेना के प्रमुख का कारेभार समाला चौधरी देश के 27 वे वायुसेना प्रमुख बने हैं वे नाशनल डिफेंस अकाडमी के छात्र रहें और डिफेंस सर्विसे स्टाफ कॉलेज से भी ग्राजवेट है रक्षमंद्री राजना सिंग से चौधरी की आज मुलाकात भी हुई और चन्नेई सुपरकिंग्स ने IPL 2021 फेस दो में आज सन्राइजर्स हैदरबाद के खिलाफ टॉस जीत कर पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया है इस मैच से पहले चन्नेई की टीम 10 मैचों से 16 अंक लेकर पॉइंच टेबल में पहले स्थान पर है वहीं सन्राइजर्स हैदरबाद की टीम 10 मैचों से 4 अंक लेकर 8 वे और आखरी स्थान पर है बात आज सबसे पहले पंजाब कॉंग्रिस की जहां दंगल हो रहा है और दिन पर दिन ये दंगल जो है अब दिल्चस्प होता जा रहा है पहले नवजोट सिंग सिध्धु ने पंजाब प्रदेश अध्यक के पद से स्थीफा दे दिया अब कैप्टेन अमरिंदर सिंग ने कॉंग्रिस छोड़ दी इससे पहले दिल्ली पहुँचे कैप्टेन अमरिंदर ये कहते रहे कि मैं बंगला खाली करने आया हूं किसी से मिलूँगा नहीं और कल शाम होते होते हैं अमिट शाह से मिल लिये आज सुबह अजे डोबाल से भी मीटिंग हो गई खूब कयास बाजी हुई कि बीजेपी में जा रहे हैं ये तो भी पता नहीं कि जा रहे हैं नहीं जा रहे हैं लेकिन कॉंग्रिस तो मैं छोड़ूंगा ये उन्होंने आज साफ कर दिया था उधर पंजाब केबिनेट गठन से नाराज हुए सिद्धु को मनाने की हर संभव कोशिश चल रही है हाला कि राजियस्तर पर हो रही है और सिद्धु जो है मानने को राजी नहीं थे बार सीम की काबिलियत पर सवाल उठाना बंद कीजिए अब इस मिटिंग को लेकर हर किसी की नजरें इसी बात पर टिकी है कि पंजाब की राजनीती में आगे क्या होता है कॉंग्रिस का कुनबा अब संभलेगा या नहीं संभलेगा तो आज जो इन दोनों की मिटिंग यह हमने पूछा आज तक रेडियो की रिपोर्टर सतेंद्र चौहान से उसको लेकर आड़े हुए थे लेकिन मुख्यम अंप्री चरण जीत चन्ली ने साथ कर दिया है कि वो एड़ो के जर्नल को नहीं हटाएंगे लेकिन जो सैक्रिलेज किसी हैं जो बेयादवी के मामले हैं धार्वी द्रंतों की उनको लेकर एक सेपरेट कोई स्वालिस्टर ज कर दियार हो गया है और इसके बाद जॉइंट प्रेस कॉंफरेंस नी जा सकती है लेकिन जिस तरीके से चरंजीत सिंग चन्ली और नवजो सिंग सिद्धू मीचिन छोड़कर अलग अलग निकले हैं वीडिया के सामने नहीं आए किसी तरह की कोई भात नहीं की आलांकि चरं कि मीचिन काफी नंगी चली है मीचिन के अंदर सुलय के पार्मूले की बास की जा रही है हो देकिन आने वाला सामय है 나와 परवाण के सद्धू के और उनकी बौडी लेंग्वूज को देखे तो लग एसरा है कि आने वाले समय में भी ये वाद विवाद की जो प्रिकरिया है ये निरंतर जारी रहेगी और नव्जू सिंग से दूख खामोश रहने वाले नहीं है कोई मिलाकर पंजाब कॉंगरिस में जो अंतर कल है जारी थी वो फिनाब एक दम साप होटी खत्म होटी हुए नजब नहीं आरही है सतेंद्र कैप्टन का बयान आया कि कॉंगरिस में भी नहीं रहेंगे बीजेपे में भी नहीं जाएंगे क्या माईने निकल रहे है इसके करते हुए उन्हें कोई और पार्टी जोइन कर रही है तो जो टोटल विधायक है तो उनकी एक पुर्टिकुलर संख्या होती है वो संख्याबल उनको चाहिए उतनी बड़ी कादापनी विधायक उनको चाहिए तो तो फिलाल दोनों ही शर्पें कहीं से कहीं नहीं पूरी नहीं हो पा रही है दूसरी बात कैप्टन अमरिंदर सिंग ता तार्गेट क्या है कैप्टन अमरिंदर सिंग ता तार्गेट है नव्योद सिंग सिद्धो और कॉंग्रेस पार्टी को ये दिखाना कि कैप्टन अमरिंदर सिंग दरसल चीज क्या है तो वो ये काम कॉंग्रेस पार्टी में रहेंगे और कॉंग्रेस पार्टी के लिए सरदर्द बने रहेंगे और कॉंग्रेस पार्टी के खिलाब भी बोलते रहेंगे तो जवाल ये खड़ा होता है या तो कॉंग्रेस पाइटी को यह ऐसा एक्शन ले कि कैप्टर अमिंदर सिंग को पाइटी से बहार किया जा है या फिर कैप्टर अमिंदर सिंग रिजाइन करें जिसकी संभावना एक लाल कम लग रही है तो उसके लिए लग रहा है कि कैप्टर अमिंदर सिंग आने वाले वक्त की तैयारी कर रहे है अच्छा सतिंद्र अप कल ही कॉंग्रेस में बिखराओ की खबरों के साथ अचानक G23 से भी आवाजे उठें कपिल सिब्बल ने कॉंग्रेस छोड़ रहे नेताओं की बात करते हुए पार्टी लीडर्शिप पर सवाल खड़े किये उसे गुलाम नभी आजाद ने भी समर्थन दिया इस पर केंद्रे नेतरत्व का क्या रोख है केंद्रियन नेतर्व तो सारी घटना करन पर नजार लगाए बैठा है और G23 उसके चाहिए कितने भी नेताओं वो कहीं ना कहीं लुखर हो रहे है और गुखर जब नेता होते हैं तो उसका मतलब यह होता है कि आपका जो नेतर तो है केंद्रिय है वो कमजोर हो रहा है और उसकी वज़े से ही ये बगावतों का दौर शुरू होता है अगर फिलाल की बात करें तो देखे के के लिए लगा जा रहे है कि कैटन अमरिंदर तीं में ज़हा है जम्मू कश्मीद के पूर्व मुख्यमंतरी गुलाम नभी आजाद हैं, कफिल गिबल हैं, यहां तक कि पूर्व हर्याना के मुख्यमंतरी भुपेंबा भुड़ा का नाम भी इसमें जोड़ा गया था, मनीश पिवारी हैं, तो यह वो लोग हैं जो दिल्ली में बैठकर मैं वर्दी को शरीर का नहीं, आत्मा का लिबास मानता हूँ, जब तक मेरे शरीर में आत्मा है, यह वर्दी नहीं उतर सकते हैं 1989 में आई फिल्म वर्दी की कसम में पुलिस के किरदार में मशूर हुए फिल्म अबिनेता जितेंद्र भले ही वर्दी को आत्मा का लिबास मानते हूं मगर असल में पुलिस विवस्था में ऐसा मानने वालों की बहुत कमी है दाग लगाने वाले भी वर्दी पहनने वालों के बीच में ही हैं इतिहास गवा है ना जाने कितनी बार कानून के रखवालों नहीं कानून हाथ में लिया इन दिनों गोरकपूर पुलिस सवालों के घेरे में है, कानपूर की व्यापारी की मारपीट के बाद हत्किया को उस पर आरोप लगा है। इस पर ऐसा ही आरोप लगा। आरोप ये था कि 20 साल के गौतम सिंग की पुलिस कस्टड़ी में संदिक धालत में मौत हो गई। कि इसी अवधी में हिरासत में 1189 लोगों को यातना चिलनी पड़ी। गुजरात में इस दोरान सबसे ज़्यादा पुलिस हिरासत में मौते हुई। इसके बाद मध्यप्रदेश का नंबर है और तीसरे नंबर पर यूपी है। हालां कि यूग्यादितिनाथ ने पुलिस को बहुत फ्री हेंड दिया, ये बात सब लोग मानते हैं, जानते हैं और उनकी सरकार का डावा भी है कि पुलिस की सकती से लॉइंड ओर बना रहता है। लेकिन लॉइंड ओर्डर मजबूत करने की चक्कर में क्या यूपी एक पुलिसिया स्टेट बनता जा रहा है। ये हमने पूछा केरल पुलिस में डीजी पी रह चुपके एंसी अस्थाना से, उन्होंने पुलिस और उसके सिस्टम पर कई किताबे भी लिखी हैं। मैं इस बारे में आप से थोड़ी औस अहमत इव्यक्ति करूँगा। भारत में पुलिस का चरित्र लगभग पूरे देश में एक ही जैता है। कुछ स्टेट्स में थोड़ा अंतर पड़ जाता है, जैसे कि कीरल में, मैं यहां कोई वंपंति शासन की प्रशंसा नहीं कर रहा हूं, लेकिन कीरल में, कॉंग्रेस शासन में भी ये एक परंपरा बन गई है कि वहाँ पर पुलिस का आचरण जो है अन्नी स्टेट्स के मु करतमान शासन को उसके लिए जिम्मेदार नहीं ठाराया जा सकता है, पुलिस आज से नहीं, पिछले 160 वर्शों से अपने अधिकारों का दुरुपियों करती आ रही है, और ये बात एक नहीं, अनेक सुप्रीम कोर्ट के जैजमेंट्स में प्रमानित हो चुकी है, एक नहीं प्रोविजन ये है कि कहीं कोई, मतलब पुलिस ये आरोप लगा सकती है कि कहीं कोई व्यक्ति अपराद करने की नियत से अपनी मौजूद्गी छपाय हुए है, तो मतलब उसने कुछ किया नहीं है, लेकिन दरोगा जी कोई संदे हो रहा है कि अपराद कर लेगा, तो पुर करने की नियत से अपनी मौजूद्गी शिपाय हुए था, तलाशी लेने पर एक चाकू अदद, एक चाकू बरामा दूआ, फल आहनी दस्ता चोबी, जिसका ब्लेट जो है लोहे का था, और हैंडल जो है लगडी का था, बहुत ज़्यादा बुद्धिमानी दिखाई किसी पुलिस वाले ने जंग लगी हुई तालियों का एक उच्छा भी दिखा देगा, एक मुंबत्ती भी दिखा देगा, और एक माचिस भी दिखा देगा, कि मुंबत्ती से माचिस से मुंबत्ती जला के उसकी रोशनी में चोरी करता, तो इस प्रकार की शक्तियां जो 1861 से होता आ रहा है, प्राय सारे ही राज्यों में होता आ रहा है, क्योंकि आप सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के जज्जमेंट से पर उठा के देख लेंगे, 1920s के भी जज्जमेंट मौजूद है, जबकि इन पावर्स का दुरूप योग किया जा रहा था, तो उसमें किसी भी एक के ऊपर दोश लगाना कि अब ये पुलिसिया राज्य बनता जा रहा है, ऐसा सही नहीं है, क्योंकि वस्तुतर ये पूरा देश ही पुलिसिया देश बनता रहा है, अनंत काल से क्या पुलिस को हमारे घरों में मन्चाहे तरीके से घुसने का हक है, और होटिल के नियम क्या कहते हैं इस बारे में? कि तु घर पर आए कि नहीं है, उसके बाद 1993 में महमद शफी के केस में आदेश दिया गया कि पुलिस वाले इस तरह से घर के बाहर भी खड़े नहीं हो सकते हैं, जिससे आपकी प्राइवेसी का उलंगन हो रहा हो, अगर किसी घर के ऊपर किसी कारण से निगाह रखना आव लंगन कर रही है और जनता को ये बता रही है कि ये कुछ इस टाइप के संदिक प्राणी है कि इनके उपर निगाह रखना आवश्यक हो गया है, होटल में पुलिस को घुसने का कतई अधिकार नहीं है, और ये लोगों की प्राइवेसी का उलंगन है, और पुलिस ये दलील कतई नहीं दे सकती है कि उनको कोई गोपनी सुचना मिली थी कि वहाँ कोई अपरादी है या कोई आतंकवादी है, क्योंकि इस प्रकार की जूपी गोपनी सुचना की दलील तो आप अभी भी दे सकते हो, कि फलाने के घर में आतंकवादी शिपा है या आपरादी शिपा है इस तरह से पुलिस को गुशने का कहीं कोई अधिकार नहीं प्राफ्त है अपार हर्ष के साथ सभी सुनने वालों को सुचित किया जाता है कि वॉइस नोट में आवाज में अपना रियक्शन भीजना चाहते हैं और वो आसान भी है बस बटन दवाईए भीजिए तो नंबर है लिख लीजिए कि 995302903 जो लोग दूरदर्शन के अभ्यस्त हैं उनके लिए मैं पाउदू इसको 9953323303 गुमशुदा तलाश के इन लेकिन ठीक है इसमें मतलब तीन ताल का जो नंबर आपने बताया है उसमें पांच बार तीन आया है बात अब अमेरिका की जहां एक बार फिर से गॉवर्मेंट शेट डाउन के आसार नजर आ रहे हैं अमरीकी सरकार के लिए तै की गई रण यानि कर्ज लेने की सीमा पर ये विवाद शुरू हुआ था और अब ये मामला यहां तक आ पहुँचा है कि सरकार और विवपक्षेक दूसरे के सामने अडगाए हैं बिढगाए हैं और एकदम एक स्थिती ऐसी बन गई है कि सब कुछ रुखसा गया है कोई किसी से सहमत होने को राजी नहीं है अगर ये स्थिती और भी दिन चली तो फिर रिजल्ट शटडाउन की रूप में ही सामने आएगा जो कभी भी सरकार तो नहीं चाहेगी इसके पहले भी शटडाउन का गंभीर परिणाम अमेरिका भुगत चुका है तो क्या है पूरा मामला और ये राड इतनी क्यों बढ़ गई है ये हमने पूछा इंतराष्ट्रे मामलों के जानकार और अमेरिका में ही इंटरनेशनल अफेर्स पढ़े महम्मद जीशान से अमेरिकी सरकार का शटडाउन एक फाइनाशल सिचुएशन है इसलिए होता है क्योंकि हर साल के लिए बजट होता है एन्वल बजट होता है जैसे हमारा यहां भारत में होता है और शटडाउन इसलिए होता है क्योंकि ये अगर ये बजट को यूएस कॉंगरस जो अमरीका की पार्लिमेंट है अगर वहाँ पर बजट को यूएस गवर्मेंट फंडिंग के लिए अप्रूव नहीं हुआ है तो इसके साथ ही यूएस गवर्मेंट का जो फंडिंग है उसमें शॉर्टेज हो जाता है और कई ऐसा नॉन एसेंशिल गवर्मेंट डिपार्टमेंट होते हैं उनको क्लोज करना पड़ेगा तो यही स्थिती है अब इसलिए होता है क्योंकि कुछ ना कुछ डिस्प्यूट हो जाता है और आज का डिस्प्यूट ही है कि जो बाइडिन का गवर्मेंट एक वन ट्रिलियन डॉलर प्लैन लेके आए हैं अमेरिकन इंफ्रस्ट्रक्टर को डिवेलब करने के लिए और इसको मेंटेन करने के लिए लेकिन रुपबिकन्स इसको नहीं मांते हैं और डिमोक्राइटस इसको पास करना चाते हैं तो इसी के साथ डिस्प्यूट हो जाता है यू.S. कॉंग्रस में और इसी लिए बिल पास नहीं होता है और फंदिंग नहीं मिलता है यू.S. गँवर्मेंट को तो यही स्थिती है अब Wednesday या Thursday को यही खबर है कि Senate में शायद voting हो जाएगा और अगर funding का बिल पास हो गया, budget को पास कर दिया तो फिर वो US House of Representatives को जाएगा जो दूसरा chamber है US Congress में और अगर वहां पर भी पास हो गया तो फिर President को जाता है और अगर President ने इसको sign कर दिया तो फिर मा खत्म हो जाता है जिशान अगर shutdown होता है तो इसके क्या नुकसान अमेरिका को जहिलने पड़ सकते हैं और इससे पहले जो shutdown हुआ था वो किन कारणों से हुआ था उसके क्या नुकसान हुए था जब US government का shutdown होता है तो कई ऐसा non essential services होते हैं जैसे for example national parks, national park department का जो employees होते हैं इनक funding ने होता है, budget ने होता है तो US government का shutdown हो जाता है और इसी के साथ ये इन पार्क, national park service का employees ये एक ही example है, ऐसे कई departments होते हैं इन लोगों को रिहा कर देना चाहिए, उनको furlough कर देना चाहिए, ऐसा बोलते हैं American law में और इसका यही मतलब है कि उनको salary के बिना काम करना पड़ेगा, नहीं तो काम छोट देना चाहिए, तो इसी problem हो जाता है और department shutdown हो जाता है, नहीं तो partially functional हो जाता है, पिछले कई बार ऐसा हुआ है, last instance यही है कि Donald Trump का presidency में 35 days के लिए US government का shutdown हो था 2018 में, ये American history में सबसे लंबा shutdown का instance है, 35 days, और उस वक्त इसी dispute था कि आपको शायद याद रहेगा कि Donald Trump Mexican border पर एक दीवार बनाना चाहता था, और इसी के लिए Donald Trump ने funding का इस्तमाल करने के लिए US Congress से इसका इंतजाम करने के लिए request किये थे, लेकिन Democrats का मानना था कि ये Mexican wall दीवार एक अच्छा spending project नहीं होगा तो Democrats इससे इसको मान नहीं माना तो इसी के साथ वहां पर dispute हो गया था, बाद में compromise solution हो गया था कि funding bill में Mexican wall का provision नहीं होगा, इसको मिटा दिये और इसको मिटा कर US Congress ने funding bill को पास कर दिया आज उतनी भी मैस्तर नहीं मैं खाने में, जितनी छोड़ दिया करते थे कभी पैमाने में शरावी फिल्म में मिताब बच्चन की लड़ खड़ाती आवाज में आपने शेर सुना होगा, लेकिन यह हकीकत बनने जा रहा है दिल्ली में, जांगले 45 दिन के लिए शराव मिलेगी तो मगर थोड़ी कम शराव की 40 फीजदी दुकाने यानि कि जो प्राइवेट दुकाने है सारी वो बंद रहेंगी, इस फिर बदल की वज़ा है दिल्ली सरकार की नई आबकारी नीती और नई नीती लागू होने के बाद, एक अक्टूबर से प्राइवेट दुकानों को बंद कर दिया जाएग नई आबकारी नीती के तहट 266 प्राइवेट शराब की दुकानों के साथ सभी 8500 शराब की दुकाने टेंडर के जरिये नीजी कमपनियों को दे दे गए इसके लाब नई लाइसेंस होल्डर शेहर में शराब की होलसल बिखरी 17 नवंबर से शुरू कर सकेंगे तो क्यों जरूत पड़ी दिल्ली सरकार को नई आबकारी नीती की इस पॉलिसी में क्या है ये जानने के लिएमने बात की दिल्ली माज तक रेडियो रिपोर्टर सुशान्त महरा से जरूर्मिक और नोंवर्मिक तो इनने के टूसिक्स्टी जो वाइन शॉप से उनको प्राइबे जो प्लोस किया जा रहा है गेर महिने के लिए इसके बार री टेंडर का जो प्रोसेस है वो पूरा हो चुका है तकरीबन अब 17 डेंबर से अगर कहा जाए तो दिल्ली में 850 नहीं लिकर शॉप्स जो है वो उपन होंगी ऐसा नहीं है कि लोगों को लिकर नहीं मिलेगी पूरी तरह से दिल्ली के लिकर ज कोई कमी नहीं हो हाला कि इसके लावा अगर बात कीज़ाया है तो वो भी आपको बताऊंगा लेकिन इदे समाझना है कि जब यह लिकर नहीं मिलेगी तो गौर्णनेट जो वाइन शॉप्स है उन पर लोगों को जाना पढ़ेगा महीं के उनको वाइन शॉप्स हो है वो खि करोड कर रिवेन्वी मिलेगा अभी फिलाल मौदूदा अगर टाइम सीड़ की बात करें तो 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 करोड रुपे का सरकार को वाइल लिकर के जो है वो टेक्स मिलता है और इनमें से अगर सरकार की नहीं पालसी इंप्लेमेंट होती है उसी नहीं लिकर लग होने कर पही तरी बोल्य लगेंगी और बड़ी उसथर पर जो है लिगों को जगाइंशॉप से जो खुन्ये का मौपा मिलेकर सरकार के सरकारी खाजाने में काफी मोता इमाउंट जो है वो आएगा एसलिए सरकार को वीदेत पजरीबन पैंसीस सो करोड के आसपार्स जो है माउंट है वो सरक सरकार के खाते में आएगा यानि कि अगर माना जाए तो सरकार को 10,000 करोड होपे का रिवेंडी जो है वो स्लीकर के जरीए जो है वो मिलेगा ये पूरा जो है वो सरकार की तरफ से खाका जो है वो तैयार किया गया है। सब्सक्राइब करना जो है तो सब्सक्राइब करना जो है इसके अलावा अगर बात की जाए है जो दिन्ली लिकर केडर एसोसेशन है उसके सुप्रीम कोड का दरवाजा भी खटाया है कि लिए कि ये फेस्टिवल सीजन है और अगर आप जो दिन्ली में प्राइबर लिकर्स को बंग कर रहे हैं जो अफरा तफ्रूर मश्रीप रहे हैं तरकार को तकरीबन इनके हिसाब को एक हजार करोडर रूपे का इन तालीस दिन्लों चालीस दिन्लों के अंदर रिवेल्यू का लॉस होगा लोग गुरुग्र्याम से जो वा हुँ हहाँ अधे टूर्याम से वाइन शर्प को एक देखा तो क्ल्ड़म इसको भी अखारेगा है जो धार कशी में आदेरों करें नावग दोरान ओरां का शरीया बढ़ते हैं वह उसट्रान तरकर करें दोरां प्रहिए वह करेंग पड़ती है तो ये भी एक सुनौती है को सरकार के लिए उसको भी सरकार मैनेज करने की परशी जो है कुई तरीके से कर रहे हैं। करना है या वोईस नौट भेजना है तो 9953323303 पर भेज दीजेगा। आज का दिन भर प्रोड्यूस क्या है खुश्बू ने और सांड मिक्सिंग की है अमरित रेगी ने। मेरा नाम नेतन ठाकुर है सुनते रहे आज तक रेडियो।